की डेलडी प्रसासन द्वारा हमारी समस्या का कोई हल नहीं हुआ है जो कि आज हमने अपनी जमीन पे अपना कबज़ा कर लिया है बिलासपूर जिला के गाओं मंगरोट में एक परिवार ने अपनी मलकियत जमीन बता कर शिमला मटाॉर राश्ट्र राजमार्ग 103 पर ही कभजा कर लिया है जिस से शिमला वा धर्मिशाला आने जाने वाले वाहनों की आवजा ही प्रभावित हो रही है राजिनकांत शर्मावा सीता शर्मा का कहिना है राश्ट्री राजमार्ग 103 पर उनकी मलकियत जमीन है जिस पर PWD विवाग द्वारा कबजा कर सडक बनाई गई थी और अब उनकी जमीन वापस नहीं की जा रही है उनकी मांग है प्रशासन द्वारा जमीन की निशान दे ही होने के बाद उनके हिस्से में आई करीब आट बिसवा जमीन को लेकर उन्हें विवाग मुआवजा दे वा भूमी अधिग्रिहन प्रक्रिया कर उनकी जमीन की सही कीमत उनके परिवार को दे इस न्यूस इस ब्रॉट टी यू बाई जी एने आपको कैसे पतला राजिशन इस बात का निसान देही में यह निशान देने के लिए कौन आया था तसील दार आए थे और कानों को प्टवारी विगर आया थे विवाग का आदमी पीड़ी का आया था कोई अब लास्ट में आपकी विवाग से कब बात हुई आपने क्या मांग रखी थी और विवाग ने क्या बोला था तो राजिशन जी इस रोड बंद करने से समस्या का हल तो नहीं होगा आप लिखित को कारवाई करनी थी विवाग सेवाग ने अब हाथ खड़े आज के टेंग में ना अपने हाई कोट में जाना हाँ सर पैसे नहीं है ना अच्छा पैसे नहीं है आप सब्सक्राइब कर देगा राजन जी आपको पता कैसे लगा कि सडक में आपकी जमीन है तो आपकी डिमांड क्या है सरकार से क्या डिमांड है कि कब उठाएंगे आप इसको क्यूंकि रोड पर दिक्कत हो रही मैं भी यहां से गाड़ी से जा रहा था और मैंने देखा इसकर के मैं आपसे पूछने के लिए दो चार मिंट के लिए रुका हूँ आपकी मांग क्या है किस तरह फो लेंगे आप जरूड को यहां से इनका रोड है असल में वहां से अपना रोड बनाए अच्छा तो इस सड़क कौन सी सड़क यह मैं वैसे मैं तो मंडी साइड से आया सिमला जा रहा हूं वैसे इस रोड क कि जमीन हैं और की ने मतलब कि इनका कहना कि मेरी और भी आगया तक है मैं तो सिर्फ सरकार को जो है चतन्य देना चाहता हूं कि स्थ्चा को जबने घ् erm कर्दें ताकि सरकार का भी नुक्षान नहीं प्प्छिक का भिनक्सों ना हो और मेरी जमीन जो है मैं अपनी जमीन से जो है कुछ ना कुछ रोजी रोटी कमा सकूँ ये इनका कहना है तो मेरा इस वीडियो की माध्यम से सरकार से भी निवेदन है कि सरकार तुरंत राजनकांसी से बाचीत करें और इसका कोई ना कोई समधान निकालें ताकि आने जाने बाले लोगों को या यात्रियों को या जो पेसेंट सिमला जाते हैं इदर से या गाड़ी वाले जो है इनको कोई दिक्कत ना हो किसी परकार का यहां कोई एक्सिडेंट ना हो क्योंकि बहुत ज़्यादा यहां ट्रैफिक हैं और आपने सुनी लिया कि सिमला और धरमसाला का रोड है अभी ये विभाग से की तुरंत राजन से मिलके जो है मिल बैठकी बाचित करके जो है इसका कोई ना कोई समधान निकालें तक की समस्या का हल हो देवे हिमाचल टीवी के लिए बिलासपूर से अनिल पत्याल की रिपोर्ट में आपक्त पॉप्टिव ए लिए लग्याश्य घूनिवसित करत एंट उन भी आपटनीव इन रिए मिलके जूब दुख फ्रटेशित कर देया अवेश्य ना करे इस एंट गूज तुटिशन से ये जायरिव आटनेउट से विपोर्ट प्टेंट मुट्ट्सिफूर्ट